सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 34 डिस्कस करें बच्चों। क्लास सेवन की worksheet है सामाजिक विज्ञान की, 8 दिसंबर 2021 की। टॉपिक है ईश्वर से अनुराग। तो स्टार्ट करते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, विभिन्न दार्शनिकों ने भक्ति के बारे में अलग-अलग विचार दिए हैं। आइए कुछ दार्शनिकों के विचार जानते हैं।
का जन्म आठवीं शताब्दी में केरल प्रदेश में हुआ था। वे अद्वैतवाद के समर्थक थे। अद्वैतवाद के अनुसार जीवात्मा और परमात्मा जो परम सत्य हैं, दोनों एक ही हैं। उन्होंने ये शिक्षा दी कि ब्रह्मा जो एकमात्र या परम सत्य है, वह निर्गुण और निराकार है। शंकर ने हमारे चारों ओर के संसार को मिथ्या या माया माना और संसार का परित्याग करने, अर्थात संन्यास लेने और ब्रह्मा की सही प्रकृति को समझने और मोक्ष प्राप्त करने के लिए ज्ञान के मार्ग को अपनाने का उपदेश दिया। अब बच्चों हम रामानुज के बारे में पढ़ते हैं। रामानुज 11वीं शताब्दी में तमिलनाडु में पैदा हुए थे। रामानुज ने विशिष्टताद्वैत के सिद्धांत को प्रतिपादित किया। विशिष्टाद्वैत के अनुसार आत्मा परमात्मा से जुड़ने के बाद भी अपनी अलग सत्ता बनाए रखती है। वे विष्णु भक्त अलवार संतों से बहुत प्रभावित थे। उनके अनुसार मोक्ष प्राप्त करने का उपाय विष्णु के प्रति अनन्य भक्तिभाव रखना है। भगवान विष्णु की कृपा दृष्टि से भक्त उनके साथ एकाकार होने का परमानंद प्राप्त कर सकता है। रामानुज के सिद्धांत ने भक्ति की नई धारा को बहुत प्रेरित किया जो परवर्ती काल में उत्तरी भारत में विकसित हुई। अब यहाँ पर पढ़ेंगे बच्चों हम बसवन्ना का वीरशैववाद। तमिल भक्ति आंदोलन और मंदिर पूजा के बीच संबंध के परिणाम स्वरूप जो प्रतिक्रिया हुई वह बसवन्ना और अल्लमा प्रभु और अक्का महादेवी जैसे उसके साथियों द्वारा प्रारंभ किए गए वीरशैव आंदोलन में स्पष्टता दिखलाई देती है। यह आंदोलन 12वीं शताब्दी के मध्य में कर्नाटक में प्रारंभ हुआ था। वीरशैवों ने सभी व्यक्तियों की समानता के पक्ष में और जाति तथा नारी के प्रति व्यवहार के बारे में ब्राह्मणवादी विचारधारा के विरुद्ध अपने प्रबल तर्क प्रस्तुत किए। वह सभी प्रकार के कर्मकांडों और मूर्ति पूजा के विरोधी थे। दर्शन, दर्शन शास्त्र जीवन के अर्थ व मतों से संबंधित विचारों का अध्ययन दर्शन शास्त्र कहलाता है। दार्शनिक, दार्शनिक शब्द फिलोसफ शब्द से आया है, जिसका अर्थ है ज्ञान से प्रेम करने वाला, कर्मकांड, पूजा, यज्ञ आदि से संबंधित धार्मिक कर्म। गतिविधि दी हुई है बच्चे यहाँ पर। शंकर और रामानुज के विचारों के बारे में कुछ और पता लगाने का प्रयत्न करें। तो इसका आंसर आप लिखेंगे एक्टिविटी वन में। पहला आप शंकर के बारे में लिखेंगे। उनका जन्म आठवीं शताब्दी में केरल प्रदेश में हुआ था। उनके मुख्य विचार थे, पहला पॉइंट डालकर लिखेंगे, वे अद्वैतवाद के समर्थक थे, जिसके अनुसार जीवात्मा और परमात्मा दोनों एक ही हैं। सेकंड पॉइंट डालकर लिखेंगे बच्चों, उन्होंने शिक्षा दी कि ब्रह्मा जो एकमात्र या परम सत्य है वह निर्गुण और निराकार है। ठीक है, यहाँ तक सेकंड पॉइंट हो गया। यहाँ से है ये थर्ड पॉइंट। ठीक है, उन्होंने हमारे चारों ओर के संसार को मिथ्या या माया माना और संसार का परित्याग करने अर्थात संन्यास लेने और ब्रह्मा की सही प्रकृति को समझने और मोक्ष प्राप्त करने के लिए ज्ञान के मार्ग को अपनाने का उपदेश दिया। यहाँ तक तो था ये शंकर के बारे में। अब यहाँ से स्टार्ट है रामानुज के बारे में। रामानुज ग्यारहवीं शताब्दी में तमिलनाडु में पैदा हुए थे। वे विष्णु भक्त अलवार संतों से बहुत प्रभावित थे। इनके मुख्य विचार थे, फर्स्ट पॉइंट है मोक्ष प्राप्त करने का उपाय विष्णु के प्रति अनन्य भक्ति भाव रखना है। भगवान विष्णु की कृपा दृष्टि से भक्त उनके साथ एकाकार होने का परमानंद प्राप्त कर सकता है। थर्ड पॉइंट है, रामानुज ने विशिष्टाद्वैत के सिद्धांत को प्रतिपादित किया, जिसके अनुसार आत्मा परमात्मा से जुड़ने के बाद भी अपनी अलग-अलग सत्ता बनाए रखती है। अब बच्चों ये आंसर तो लेंदी हो गया है, ठीक है, आप इसे शॉर्ट करने के लिए क्या कर सकते हैं, यहाँ तक है टू पॉइंट्स, आप यहाँ तक लिख लीजिए शंकर के बारे में, और रामानुज के बारे में भी आप टू पॉइंट्स लिख लीजिए यहाँ तक, ठीक है। और अगर आप तीनों पॉइंट्स लिखना चाहते हैं तो आप तीनों लिख सकते हैं। एक्टिविटी टू में देखिए क्या पूछा हुआ है, भक्ति के बारे में अपने विचार साझा करें। तो एक्टिविटी टू में आप लिखेंगे, भक्ति माया के बंधन को शिथिल करके हमें प्रभु तक पहुंचा देती है। भक्त अपने जीवन चरित्र से सिखाते हैं कि हमें जीवन में प्रभु का कैसे बनकर रहना चाहिए। अंतःकरण से सदैव प्रभु से जुड़ने का प्रयास करना चाहिए। प्रभु में श्रद्धा होगी तो प्रभु हमारी बुद्धि को सदैव भक्ति करने की प्रेरणा देंगे। अब क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं बच्चों। शंकर किसके समर्थक थे? इसका आंसर लिखेंगे, शंकर अद्वैतवाद के समर्थक थे। क्वेश्चन नंबर टू है, रामानुज किन से प्रभावित थे? इसका आंसर हम लिखेंगे, रामानुज विष्णु भक्त तलवार संतों से बहुत प्रभावित थे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, वीरशैव मत के समर्थक कौन थे? तो उनके नाम लिख देंगे, बसवन्ना, अल्लमा प्रभु और अक्क महादेवी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर है, जाति के प्रति वीरशैवों का दृष्टिकोण कैसा था? तो इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे। वीरशैवों ने सभी व्यक्तियों की समानता के पक्ष में और जाति तथा नारी के प्रति व्यवहार के बारे में ब्राह्मणवादी विचारधारा के विरुद्ध अपने प्रबल तर्क प्रस्तुत किए। ठीक है, ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव है, अद्वैतवाद विशिष्टवाद से किस प्रकार भिन्न है? तो इसका आंसर भी worksheet में से लिखेंगे। पहले तो आप इतना अद्वैतवाद के बारे में लिख देंगे, हेडिंग डालकर अद्वैतवाद, फिर लिखेंगे अद्वैतवाद के अनुसार जीवात्मा और परमात्मा जो परम सत्य हैं दोनों एक ही हैं। ठीक है, आप चाहें तो एक लाइन और ऐड कर सकते हैं ये वाली। उन्होंने ये शिक्षा दी कि ब्रह्मा जो एकमात्र या परम सत्य है वह निर्गुण और निराकार है, और चाहे तो यहाँ तक भी लिख सकते हैं। ठीक है, दो लाइन भी लिख सकते हैं। अच्छा, अब विशेषतावाद में आप क्या लिखेंगे? विशेषताद्वैत के अनुसार आत्मा परमात्मा से जुड़ने के बाद भी अपनी अलग सत्ता बनाए रखती है। एक पॉइंट लिख लीजिए, अगर लिखना चाहें तो इतना और लिख देना। वे विष्णु भक्त आलवार संतों से बहुत प्रभावित थे। ठीक है, टू पॉइंट्स लिख सकते हैं, एक एक पॉइंट लिखेंगे तब भी कोई बात नहीं है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये आपकी worksheet तो सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी video पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.